मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने करनाल पंचायत भवन से अठारह करोड़ सात लाख बयासी हजार रुपए की लागत से तैयार पांच परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। इनमें दो करोड़ सोलह लाख तिरपन हजार रुपए की लागत से घरौंडा कस्बे में नवनिर्मित तीन बेस का बस स्टैंड, ग्यारह करोड़ बत्तीस लाख चौरानवे हजार रुपए की लागत से तैयार रेलवे अंडरब्रिज, एक करोड़ तिहत्तर लाख इकहत्तर हजार रुपए की लागत से कस्बे के गंदे नाले के साथ लगती सड़क का निर्माण है। साथ ही एल ई डी लाइट, लोहे का जाल व कथूरिया होटल सर्विस रोड से रेलवे बाउंड्री घरौंडा तक अष्टकोणीय पोल भी शामिल है। घरौंडा कस्बे में ही एक करोड़ छियानवे लाख रुपए की लागत से रेलवे स्टेशन के निकट वार्ड नंबर तीन की धर्मवीर कॉलोनी में विकसित किए गए पार्क का उद्घाटन किया। इसी प्रकार मुख्यमंत्री करनाल रेलवे स्टेशन के निकट वार्ड नंबर उन्नीस में अठासी लाख चौसठ हजार रुपए की लागत से बनाए गए पार्क को जनता के लिए समर्पित किया। मुख्यमंत्री ने इसी कार्यक्रम में बासठ करोड़ सैंतालीस लाख चौदह हजार रुपए की लागत से बनने वाली सत्रह विकास परियोजनाओं का शिलान्यास किया। इनमें जिले के मिरगैन गांव में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और उसमें बनने वाले रिहायशी मकानों का शिलान्यास किया। इस कार्य पर तीन करोड़ अठासी लाख दो हजार रुपए की राशि खर्च होगी। इसी प्रकार नगर निगम क्षेत्र में बासठ लाख चौबीस हजार रुपए की लागत से सिरसी गांव में सामुदायिक केंद्र का निर्माण, करनाल कैथल रोड पर सैंतालीस लाख सोलह हजार रुपए की लागत से गुरु नानक द्वार, करनाल काछवा रोड पर अड़तालीस लाख इक्यानवे हजार रुपए की लागत से स्वामी विवेकानंद द्वार, करनाल कुंजपुरा रोड पर सैंतालीस लाख बत्तीस हजार रुपए की लागत से मां सरस्वती द्वार, कर्ण स्टेडियम के निकट बाल भवन में अस्सी लाख रुपए की लागत से day care centre hall, Karnal Munak road पर उनचास लाख इकतीस हजार रुपए की लागत से कल्पना चावला द्वार जैसे कार्यों का शिलान्यास किया। उन्होंने बताया कि नगर निगम क्षेत्र में ही रेलवे लाइन के साथ लगते वार्ड नंबर सत्रह के शास्त्री नगर में बयासी लाख बानवे हजार रुपए से इंटरलॉकिंग पेयर ब्लॉक लगाना, तैंतीस लाख छब्बीस हजार रुपए की लागत से उन्नीस वार्ड में भी इंटरलॉकिंग पेयर ब्लॉक लगाना तथा कंबोपुरा के निकट अमृत योजना के तहत सीवरेज इंटरमीडिएट पंपिंग स्टेशन व आठ एम एल डी क्षमता के सीवरेज ट्रीटमेंट प्लान का भी मुख्यमंत्री ने शिलान्यास किया।
ये आज किन किन परियोजनाओं का शिलान्यास किया, उद्घाटन किया और ऋण वितरण समारोह भी किया?
<clears throat> मित्रों, आज आ, कुछ योजनाओं का यहाँ शिलान्यास उद्घाटन हुआ है। आ, लगभग पिचासी करोड़ रुपए के, छियासी करोड़ रुपए के सारे प्रोजेक्ट्स थे। कितना शिलान्यास और कितना उद्घाटन है?
चौबीस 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 टोटल स्कीम्स है, छः छः शिलान्यास है, बाकी उद्घाटन,
बाईस चौबीस स्कीमों में से छः शिलान्यास हैं और अठारह जो है वो उद्घाटन किए गए हैं, जिसमें घरौंडा क्षेत्र के भी कुछ जो प्रोजेक्ट्स हैं उनका भी शिलान्यास उद्घाटन आज किया है।
अठारह उद्घाटन।
इसी प्रकार से करनाल शहर की एक सीवरेज सकर मशीन, इसकी बहुत बड़ी एक आवश्यकता थी। अभी तक पानीपत के साथ तालमेल करके उस काम को चलाया जा रहा था, लेकिन अलग से यहाँ कॉरपोरेशन को एक सकर मशीन ये उपलब्ध कराई गई है, दो डंपर मशीनें भी ये उपलब्ध कराई गई है। साथ ही सेल्फ हेल्प ग्रुप्स करनाल ज़िले में एक बहुत अच्छा स्थान यहाँ का है। उनतालीस सौ के लगभग सेल्फ हेल्प ग्रुप यहाँ पहले से चल रहे हैं। उनके बहुत अच्छे कार्य को देखते हुए और एक वहाँ घरौंडा में ऐसी बहनों के लिए प्रशिक्षण का एक केंद्र ये खोला जाए, इसको मंजूर किया है। और ऋण के नाते से भी आज बैंकों के माध्यम से जो इनको ऋण उपलब्ध कराए गए हैं, लगभग सोलह करोड़ रुपए के उपलब्ध कराए गए हैं ऋण, ऐसे सब अलग अलग ब्लॉक।
सर, कुछ विदेशी celebrities Greta Thunberg, Rihanna, Mia Khalifa ये ट्वीट कर रही हैं किसान आंदोलन को लेकर। आपको नहीं लगता कि विदेशी ताकतें जो हैं इनकी आड़ में हमें कमजोर कर रही हैं, भारत को कमजोर कर रही हैं?
देखिए, एक हमारी अपनी एक सिस्टम है, डेमोक्रेसी है। हमारे डेमोक्रेटिक सिस्टम में बाहर की विदेशी ताकतों को हस्तक्षेप हस्तक्षेप करना ये अशोभनीय है। किसी भी देश के व्यक्ति को दूसरे देश के आंतरिक व्यवस्थाओं में कभी भी हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। ये इंटरनेशनल नॉर्म्स है, उसके भी अगेंस्ट है। इसलिए मैं इसको बिल्कुल भी मैं एक प्रकार से इसकी निंदा भी करता हूं कि ऐसे विदेशी ताकतों को हमारे किसी आंतरिक मामले में नहीं आना चाहिए। किसान हमारे हैं, देश हमारा है, मंडियां हमारी हैं, कानून हमारे हैं, संसद हमारी है। हम अपने आप बैठ करके सुलझा लेंगे, आपसी बातचीत करेंगे, संवाद करेंगे, उसी में से जो आवश्यक होगा उसको रखा जाएगा, जो आवश्यक नहीं होगा उसको छोड़ा जाएगा। और खुले मन से केंद्र सरकार हमारे विचार भी कर रही है। बहुत प्रकार के ऐसे विषय संशोधन करने के आए भी हैं, उनके ऊपर मैं समझता हूँ एक एक करके मामला हल होगा, ठीक होगा। पार्लियामेंट चल रही है और पार्लियामेंट में लगातार इन विषयों पर बहस भी चल रही है। मुझे लगता है उसमें से कोई ना कोई रास्ता निकलेगा।
तो अगली बातचीत जल्द संभव समझी जाए, अगली बातचीत।
नहीं, हमने प्रधानमंत्री जी ने
सर, आप बातचीत का हिस्सा बनेंगे आने वाले दिनों में कि हरियाणा में काफी लोग हैं अपने तीनों बॉर्डर?
मेरा कहना कि विषय चूँकि ये केंद्रीय कानून है, इसलिए केंद्र की टीम की ओर से ही जिनको अधिकृत किया जाएगा वही बातचीत में हिस्सा लेंगे।
जी।
हमारे पहले दोनों मंत्री वो बातचीत में हिस्सा ले रहे थे, एग्रीकल्चर मंत्री मंत्री थे और दूसरे हमारे पीयूष गोयल जो रेलवे मंत्री थे। अब प्रधानमंत्री जी ने स्वयं कहा है कि मैं एक कॉल की दूरी पर हूँ, जब भी चाहे आके बातचीत कर सकते हैं। और मैं समझता हूँ बातचीत का रास्ता खुलेगा। इसमें प्रदेश का कोई विषय ऐसा है नहीं है। प्रदेश की ओर से हमने बार बार अपील भी की है और जो व्यक्तिगत तौर पर जो हमारे लोग जो जानकार हैं उनको हमने अपील भी की है, बातचीत की है, व्यक्तिगत मिल करके फ़ोन करके इस विषय को सुलझाना चाहिए और मैं समझता हूँ जल्दी सुलझेगा।
सर, एक तरफ हरियाणा सरकार करोड़ों का
सर, हरियाणा के किसानों के लिए क्या प्रतिक्रिया रहेगी केंद्र में?
कर्ज ले रही है उन्नति करने के लिए, और दूसरी तरफ अधिकारी करनाल क्लब को दस हज़ार रुपये दिया हुआ लीज पर, जबकि वहाँ से लाखों रुपया सरकार को आ सकता है। इसके बारे करनाल क्लब।
कहाँ से दस लाख रुपया आ सकता है?
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.